नमस्कार मेहोदिवय बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है 13 नवेंबर दिन बुधवार खबरों क्यों बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर आज से शुरू हो रहा विस्व प्रस्द सोनपूर मेला यातायात विवस्था का नया रूट चार्ट हुआ तयार राधस्थान पंजाब से आएंगे खास नसल के घोडे गैर आवासिये कोचन 15 नवेंबर आविदन की लास्ट डेट दसवी बोट के चातर कर सकते हैं आविदन पेकरिया है नसलक छेटे होकी मुकाबले में भारत ने कोरिया को हराया चीन मलेसिया के बीच मुकाबले में चीन की हुई जीत होकी चेंबिन्स टॉफी का रोमान चक आयोजन है चारी चंपारन के सक्षम अमिताब बच्चन के के बीसी सो में आएंगे नजर नवेंबर को उनका सोफ होगा प्रसाड बिहार के के बीसी विजेता सुसील कुमार ने भी दिया वधाई अब दो पहर के बाद भी मिलेगी OPD सेवा, जान निवंधन और OPD सेवा का समय OPD समद्धी परिश्वानी पर एक सूने चार पर करे कॉल आज देश के दस राज्जों में बत्तो सीटों पर उप्चनाव, बिहार के चार विधान सबा सीटे हैं सामल आज का उप्चनाव विधान सबा चनाव का सेमी फाइनल आज इंडिया साउथ एफरीका के T20 सीरीज का थर्ड मैच सेंचूरियन की पीच गेंद बाजों के लिए उप्योगत स्पोर्ट सेटीन पर देख सकते हैं लाइव अब चले भरते हैं आप तक के 35 बरी खबरों के और विस्तार से AVANI ने ओर्डिनेंस फैक्टरी मेदक में 86 पदों पर भरती निकाली है यह भरती कॉंट्रेक्ट बिसेस पर होगी जिसमें डिप्लोमा तकनीस है समेत कई पद भरे जाएंगे आविदन प्रक्रिया शुरू है और आविदन करने के अंतिम तारीक 30 नवेंबर है इच्छो को मिद्वार ओफलाइन तरीके से आविदन करेंगे आविदन के लिए आप इसकी धाक का पता डेप्टी जिनर्र, मैनेजर या HR, ओडिनेंस फैक्टरी में दक यदू, मैलारम, जिला, संगारेड़ी, तिलंगाना 502-205 पर भेच सकते हैं उमिद्वारों का चैन इंटर्व्यू और डॉक्यमेंट वैरिफिकेशन के आधार पर होगा आज से विश्व प्रस्थिद सोनपुर मेले के शुरुआत होने जा रही है सारंजिला प्रसासन ने मेले की भीर को नियंतरत करने के लिए याता यात ववस्था का नया रूट चार्ट तयार किया है पुरानी गंड़क पुल पर वाहनों का परिचालन बंद रहेगा जबकि नई गंड़क पुल पर बड़े वाहनों का प्रवेश नसेध होगा मेला में आने वाले वियाईपी के लिए विसेश मार्ग तयार किये गए है इस वर्स मेला शेतर में तीन वैसनों देवी गुफाओं का नर्मान किया जा रहा है इसके अलावे मेला में विभिन प्रदर्सनी दुकाने जूले और मनुरंजन की वेवस्था है हालांकि कुछ हस्थानों पर सरके और घार तयार नहीं है और सरकारी प्रदर्सनियां भी देड़ से तयार हो रही है सोनपुर मेला घोरा बाजार के लिए प्रसिद है जहां रादस्थान, पंजाब और यूपी से महंगे घोरे आते हैं सेक्षिनिक सत्र दोहजार पक्चिस चबिस के लिए जवाहर नवोदय विद्यालें में कक्षा नौवी और एक्यार्वी में नामंकन को लेकर लेटरल एंट्री सेलेक्शन टेस्ट दोहजार पक्चिस के लिए आविदन तिथी नवोदय विद्यालें समीती एनवी एस द्वारा बरहा दी गई है अब 19 नवेंबर तक उमिद्वार आविदन कर सकते हैं आविदन, cbsc, itms.nic.in पर ऑनलाइन किये जा सकते हैं परिक्षा आठ फरवरी 2025 को होगी, कक्षा नवी में आविदन के लिए उमिद्वार को उसी दिले का निवासी होना चाहिए जहां जीनवी इस्थित है और कक्षा आठ वी में परहाई कर रहे हों मिद्वार आविदन कर सकते हैं काक्षा 11 किलो में द्वारों को काक्षा 10 वी में परहाई करना जरूरी है इसके अलावे बाल दिवसपर 14 नवेंबर को बिहार राज्य फिल्म विकास निकम द्वारा बाल फिल्म मोहत्सव और कारेसाला का आउजन भी किया जाएगा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदियास दर्भंगा आकर एम्स निर्मान के सिलान्यास और भूमी पूजन कालिकरब में भाग लेंगे आज प्रधान मंत्री कई महत्वपूर्ण परियोजनाओं का उद्खाटन भी कर सकते हैं दर्भंगा में एम्स 188 एकर भूमी पर बनेगा जिसकी लागत 1264 करोर रुपे होगी और इसमें 750 बेट की श्रमता होगी ये परियोजना 36 महीनों में पूरी होगी प्रधान मंत्री अन्य स्वगाते भी देंगे जैसे रेलवे बाइपास करकर घटी इस्टेशन का उद्खाटन और दर्भंगा मधुबनी समस्तिपूर के बाइपास सरकूं का सिला नियाज सांसत गोपाल जी ठाकूर ने बताया कि ये एम्स मिथलाव शेतर के लिए एक बरी उपलब्धी है इस एम्स से मिथलांचर बिहार के अन्य चलों और नेपाल को भी फायदा मिलेगा अगर कभी किसी दुकानदार या कंपनी ने आपको धोका दिया हो या सामान में कोई कमी हो तो अब आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है सरकार ने ग्रांकों की मदद के लिए ओनलाइन कंस्यूमर कोर्ट पोर्टल तयार किया है जहां आप घर बैठे अपने सिकायत दर्ज कर सकते हैं इसके लिए आपको कंस्यूमर हेलपलाइन.gov.in वेबसाइट पर जाकर साइन आप करना होगा फिर अकाउंट में लॉग इन करके अपने सिकायत की जानकारी भड़नी होगी इसके बाद आपके सिकायत सब्मिट हो जाएगी और आपको एक कंप्लेन नमबर मिलेगा आप अपने सिकायत का स्टेटस भी पोर्टल पर चेक कर सकते हैं ये पोर्टल ग्रहांकों के अधिकारों की रक्षा करने का एक आसान और प्रभावी तरीका है बिहार में सिक्षकों की ट्रांसफर पोस्टिंग नीती को लेकर विवाद बर गया है सिक्षक संगठन नई ट्रांसफर पोस्टिंग नियामावली का विरोध कर रहे हैं खास कर उन बिंदूओं पर जो उनके अनुसार अंदेखे हैं सिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने कहा है कि जिन जिलों में एक ही अनुवंडल है वहाँ ट्रांसफर पोस्टिंग नीती में बदलाव किया जाएगा उन्होंने कहा कि इन जिलों में विभाजन कर सिक्षकों की पोस्टिंग उसे जिले में की जाएगी बिहार के आठ जिले जहानाबाद, अर्वल, सिखपूरा, लखी सराय, जमुई, बांका, किसंगंज और सिवहर इस नियम के दाइरे में आते हैं वही टीटी सिक्षक संग के अधियाक शुनितेश कुमार का कहना है कि टांसफर पोर्टल पर कई समस्याय आ रही है खास कर महिला सिक्षकों के लिए जो अब नियायाले जाने की तैयारी कर रहे है 14 नवेंबर को बिहार कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है पिछले सब्दा दिवाली छट और उप्चुनाव के कारण बैठक नहीं हो पाई थी लेकिन अब तीन सब्दा बाद ये बैठक होने जा रही है बैठक में बिहार सरकार के कर्मचारियों और पिंसन भोगियों को तीन प्रतिसत दिये देने का फैसला हो सकता है जैसा कि किंदर सरकार ने पहले ही अपने कर्मचारियों के लिए बरहा दिया था कैबिनेट की बैठक मुखे सचीवाले के कैबिनेट हॉल में 14 नवेंबर को सारे 11 बजे होगी इस बैठक में कई महत्वपोर्ण फैसले लिये जा सकते हैं जैसे नौकरी और रोजगार से जुरे मुद्दे और कर्मचारियों के लिए डिये का एलान बिहार में लगबग 11 लाग सरकारी, कर्मचारी और पिंसंधारी इस फैसले का लाब उठा सकते हैं राजगीर में बिहार विमेंस एसियन होकी चैंपियन्स ट्रोफी का रोमांचा काया उजन जारी है बीते दिन का पांचवा मैच चीन और मलेसिया के बीच था जिसमें चीन ने मलेसिया को पांच सून्य से हराया था वहीं छठा मुकाबला भारत और कोरिया के बीच था जिसमें भारत ने कोरिया को तीन दो से हरा कर मुकाबला अपने नाम किया है आपको बता दें कि संतराश्ट्री अस्तर के मुकाबले कायोजन 20 नवेंबर तक राजगीर स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स में देखने को मिलेगा अस्थानिय निकाय सक्षकों की सक्षमता परिक्षा ध्वितिय की पुनर परिक्षा बुधवार को साथ विसयों में यानि कि आज आयोजित की जाएगी इन विसयों में कक्षा 9-10 के संगीत, हिंदी ग्रेविज्ञान, नृत्य और फार्सी तथा कक्षा 11-12 के ग्रेविज्ञान और इतिहास सामल हैं पहले इन विसयों के प्रस्थन पत्रों में भी संगती के कारण परिक्षा रद कर दी गई थी, अब नय प्रवेस पत्र जारी के गए हैं, अभ्यार्तियों को मूल प्रवेस पत्र पर आधार कार के साथ परिक्षा केंद्र पर पहुचना होगा, ये परिक्षा कंप्यूटर आधारित होगी और सुबह 10 बजे से सारे 12 बजे तक चलेगी, परिक्षा के लिए तीन केंद्र पत्ना में निर्धारित के गए हैं, अब भीहर्ति अपना प्रवेस पत्र www.bsdv.sakshantar.com पर से डाउनलोट कर सके और जिला कारिकरम पदाधिकारी से हस्ताक्षर करवा सकते ह बिहार विद्याले परिक्षा समीती द्वारा ने सुल्क गैर आवासिय कोचिंग के लिए आविदन के अंतिम तिथी 15 नवेंबर 2024 है, इच्छुक चातर आधिकारिक वेबसाइट coaching.biharboardonline.com पर जाकर पंजिकरन कर सकते हैं, ये कोचिंग बिहार बोड के 7-7 अन्य बोडो और इंटर्व्यू सामिल है, चैनित चातरों को पूरे पाठिकरम दो साल की दौरान प्रतेक महीने 1000 रुपए की स्कॉलर्शिप मिलेगी, अधिक जानकारी के लोग में द्वारों को वेबसाइट पर जाने की सला दी जाती है चमपारन मोतिहारी के सक्षम रंजन जो केंद्रिय विद्याले के आजवी कक्षा के छातर है, बाल दिवस के विसेश केवीसी एपिसोड में हौट सीट पर बैठने वाले हैं उनका एपिसोड 15 नवेंबर को प्रसारित होगा, सक्षम के पिताप रनफ कुमार पंडित पूर पिपरा कोठी के एक सरकारी स्कूल में प्रधान सिक्षक है, जबकि उनकी माग रहनी है इससे पहने मोतिहारी के सुसील कुमार भी केवीसी के जैकपॉट विजेता रह चुके है, सक्षम ने बताया कि अमिताप बच्चन के सामने हौट सीट पर बैठना उनका सपना था, जो अब पूरा हुआ, केवीसी में भाग लेने के लिए उन्हें मुंबई बुलाय गया थ जहां उनका और्डिसन हुआ है, इस उपलब्धी पर केंद्रिय विद्याले और महले में खुशी का महौल है और केवीसी विजेता सुसील कुमार ने सक्षम को बधाई दी अब प्रदेश के सभी सरकारी चकित्सा महा विद्याले अस्पताल वा सदर अस्पतालों में मरीजों को दी जाने वाली ओपीडी की सुधा दोपहर के बाद भी दी जाएगी नवेंबर से फरवरी तक ओपीडी निबंधन का समय सुभे 8 बजे से दोपहर के देर बजे तक रहेगा फिर दोपहर धाई बजे से साम के 4 बजे तक रहेगा ओपीडी के समय की बात करें तो ये सुभे 9 बजे से दोपहर के 2 बजे तक फिर 3 बजे से साम के 5 बजे तक सेवा मिलेगी ओपीडी सेवा सम्बंधी किसी तरह की परिशानी के लिए टॉल फ्री नमबर एक सुने चार पर कॉल कर सकते हैं ध्यान अके रविवार्व सरकारी छुट्टी के दिन सेवा बंद रहेगी बेटी बचाओ बेटी परहाओ योजना के तहत राज्य के 17 जलों ने आवंटित रासी का उप्योग नहीं किया है जिन में राजधानी पटना भी सामिल है महिला एवं बाल विकास निगम के समिक्षा बैठक में ये जानकारी सामने आई है निगम ने सभी जलाधिकारियों को जल्द से जल्द रासी खर्च करने का नरदेश दिया है अगर फरवरी 2025 तक रासी खर्च नहीं की गई तो वो वापस ले लिये जाएंगे योजना के तहट हर जल्द को 5-10 लाख रुपए तक की रासी आवंटित की गई थी जो अपरल 2024 में वितरित की गई थी इस योजना का उदेश से लर्कियों की सिक्षा उस्तुरक्षा महिला ससक्ती करन और लिंग भेदभाब को कम करना है खर्च ना करने वाले जलों में होगा क्योंकि आयोध्या में राम मंदिर निर्मान के बाद ये पहला विवावत सब है नेपाल में विस्वे हिंदू परिसद यानि विहेप के नेतरित्व में तिलक यात्रा आयोध्या के लिए निकलेगी जिसमें 251 लोग सामल होंगे यात्रा 16 नवेंबर को जनकपुर ध मारात का पराब कांटी में होगा जहां 19 नवेंबर को भविस्वागत होगा ये यात्रा पहले कभी ना देखे गए धार में कुछा के साथ होगा वाट्सेप ने एक नया चैट लॉक फीचर पेस किया है जिससे आप अपनी सेंसिटिव चैट्स को सरक्षित रख सकते हैं इस फीचर के तहत लॉक की गई चैट्स एक अलग फोल्डर में रखी जाएगी जो बाकी चैट्स से अलग दिखेगा इसके लावे वाट्सेप ने एक सीक्रेट कोड का ओफशन भी जो रहा है जिससे आप लॉक की गई चैट्स को छिपा सकते हैं और उन्हें दूसरों से छिप से ले कर पहले आपको चैट्स को लॉक करना होगा फिर लॉक चैट्स फोल्डर में जाकर कोड सेट करने होगे इस कोड को एंटर करने से आपकी लॉक की गई बैठा की 14 नवेंबर रात से लेकर 15 नवेंबर तक पटना के प्रमुख गंगा घाटों पर मजिस्ट्रेट तैनात रहेंगे NDRF की तीन टीम में मोटर बोट गस्ती करेंगे और डीब गोता खोल भी घाटों पर मौजूद रहेंगे डीम ने सभी सीओ को अलर्ट रहने का निर्देश दिया और असनान की दोरान किसी भी और सामाजिक तत्वों की गंतिविधियों पर नज़र रखने की हिदायत दी गई है इस दोरान गंगा और अन्य नदियों में नीजी नाव का परिचालन भी प्रतिबंदूत रहेगा नवेंबर महिना का दूसरा हफता बीत जाने के बाद भी गर्मी का असर देखने को मिल रहा है हालांकि पच्छुआ हवा के प्रभाव से ठंड में व्रधी देखने को मिल सकती है आज प्रदेश में अधिकतर जगों पर मौसम सुस्क रहने की संभाबना है आज प्रदेश में अधिकतर तापमान 30-32 डिगरी और नियूंतर तापमान कुछ जगों पर 18-20 डिगरी और कुछ जगों पर 20-22 डिगरी रहने की संभाबना जताई गई है बिहार के नवादा में पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है जहां 16 साइबर अपराधियों को गिरफतार किया गया है जो ऑनलाइन ठगी में लिप्त थे पुलिस ने मंगलवार को स्पी कारियाले में प्रियसवार्दा की दौरान बताया कि साइबर डियस पे प्रिया जोती के नितरत में वारसली गंज श्वेतर में विसेश छापे मारी की गई जिसमें बगीजे से बैठ कर ठगी करने वाले 16 आरूपियों को पकरा गया उनके पास इसे मोबाइल, लैपटॉप, सिम कार्ड और विभिन कंपनियों के दस्तावेज बरामत के गए हैं या प्रादी लोगों को फोन करके विभिन कंपनियों के नाम पर जहांसा देकर ठगी करते थे पुलिस ने कोच गाउं में पहले डेड मारी और फिर घेरा बंद दोपहर और रात का खाना मोहिया कराता है, प्रमुक ट्रेनों में खाना देने का समय तैह है, जैसे सुबह 6-8 बजे तक चाय, 8-9 बजे तक नासता और सारे 7-9 बजे तक रात का खाना, यदि यात्री ने पहले से खाना बुक नहीं किया है तो वे IRCTC की साइट या इसके वा IRCTC साथ मिलकर खाना डिलीवर करती है, 15 नवेंबर को स्वतंतरता सेनानी बिरसा मुंडा की 150 वी जेंती विद्यालें में मनाई जाएगी, इस दिन से 25 नवेंबर तक जन जाती गौरब पकवारा भी मनाया जाएगा, सिक्षा मंतराले ने सभी राज्यों को इस संबंध में निर्देश जारी किये हैं, पकवारी के दोरान स्कूलों में विसेश जेतना सत्र आयोजित की जाएंगे, दिन में बिरसा मुंडा और अन्य जन जाती है, स्वतंतरता सेनानीों के योगदान पर चर्चा होगी, विद्यार्थियों को उनकी झीवनी से अबगत कराया और पिंटिंग प्रतियोगिता दिवार लेखन जैसी गते विधियां भी आयोजित की जाएंगी, जिससे बच्चों को जन जाती है, कला और संस्कृति के प्रती जागरू किया जाएगा, बिहार सिक्षा परियोजना, परिसद ने जिला सिक्षा धिकारियों को इन गते प्रतियों को आयोजित करने के निर्देश दिये हैं। जीतना मांजी की बहुत दीपा मांजी मैदान में है, बेला गंज से जदियों के मनुरामा देवी चुनाव लग रही है, 2020 के विधासवा चुनाव में इन चार में से तीन सीटे महा गठवंदन ने जीती थी, जबकि एक सीट बीजेपी के सहयोगी ने, इस सुब चुनाव म सूपर स्पोर्ट पार्क में खेला जाएगा, सिरीज एक एक के से बराबरी पर है और दोनों टीमे जीत के लिए संघर्ज करेंगी, भारत ने पहले मैच में 61 रन से जीत दर्ज किये थे, जबकि दूसरे मैच में साउथ अफरिका ने तीन विकेट से जीत हांसल की थी, संच पहाबना है, ये मैच स्पोर्ट से टीन नेटवर्क पर लाइब देखा जाएगा और जियो सिनेमा पर इसकी लाइब स्ट्रीमिंग उपलब्ध होगी कई कानों से दर्ज है भारत के तिहास में आज की तारीख, आज के दिन वर्स 1770 में पंजाब के महराजा रंजीत सिंग का गुंजरा वाला में जन्व हुआ था, आज के दिन वर्स 2019 में भारती उच्टम नियायाले ने कहा था कि प्रधान नियाए धीस का कारियाले सारवजन एक प्राधिकरन है और ये सूचना का अधिकार अधनियम के तहट आता है, आज के दिन वर्स 2007 में गांधी माई फादर को अस्ट्रेलिया में आयोजित एसिया पैसिफिक स्क्रिन अवार्ड में सर्वस्रेश्टर पटका था, पुरस्कार मिला था, आज के दिन वर्स 892 में रायक रसन दास का जन हुआ था, ये कहानिकार और गद्दिक गीत लेखाग थे। को सेर करते वे फ़र्जी बताया है, इस तरह की खबरों पर विश्वास करने से बचेए। 1852.05 सुने अंक पर आ गया, दिन के शुरुआत में दुनों सूचका अंक में हलकी बरहत थी, लेकिन बाद में गिरावट का सिलसला शुरू हो गया, कारुबार के अंत में BSE में 30 कंपनियों में से 25 के सेर गिरावट में रहे हैं, जबकि 5 कंपनियों के सेर मुनाफे में रहे हैं। हम प्रति दिन आप से 5 ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसका जवाब बताएंगे जो कि BPSC बिहार पुलिस दरोगा समेत SSC जैसे अन्य प्रतोगी परिक्षवाँ में काम आएंगे, सवाल इतिहास, बिहार स्पेसल, विज्ञान, करन्ट अफेर्स और बुगोस पूछे गए 5 सवालों में अपने कितना सहीं उतर दिया या में कॉमेंट मेले का जरूर बताएं, तो हमारा पहला सवाल है, हाली में विस्व रेडियोग्राफी दिवस कब बनाये क्या है, आप्सन A है 8 नवेंबर, आप्सन B है 9 नवेंबर, आप्सन C है 10 नवेंबर, आप् आप्सन है चीन, आप्सन B आस्ट्रेलिया, आप्सन C näm, आप्सन D हतर कोरिया, इसका सहीं उतर ऑश्टेलिया, हाली में किस बैंक ने इन खारैंक गारंटी स्विधा शुरू की है, आप्सन इन इह आएसी आइसी है, आप्सन D हैस्व बैंक, आप्सन सी पंजाब एं समबादन किस ने किया था अप्सने बाल मुकुंद वाजपई आप्सन भी कृस्ण वल्लब सहाई आप्सन सी बाबु महेस्वरी प्रसाद और इनमें से कोई नहीं इसका सही तरह बाल मुकुंद वाजपई बॉइज असोसियेशन के संस्थापक कौन थे ऑप्सन है असपाक खान ऑप्सन भी है सूर्यदेव नारायन वर्मा ऑप्सन सी जग्धीश्वर प्रसाद ऑप्सन भी है सातीश चंद्र इसका सही तरह सूर्यदेव नारायन बीदे दिन हमारे दौर पूछे के सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने परना जवाब हमें हमारे कॉमेंट सेक्षन बॉक्स में लेकर दिया है जिन्होंने हमारे दौर पूछे के सवाल का जवाब दिन के नाम है कंचन राजवंसी, उमा संकर सिंग, राजकुमार यादब, सुमेंदर यादब, राम बाबुदास, महमद रवियूल्ला, भरत प्रसाद, महमद साकीर हुसैन, स्रवन कुमार, रवी कुमार गुपता, नुन्नु गोलु कुमार, गौतम कुमार, अभे कुपता, रवी अरजु कुमार तुरिये साहर आजीव दुबे असुक कुमार इसी के साथ वरत्यात के सवाल क्यों राद का सवाल है क्या आप रेल्वी की ववस्ता से संतोष्ट हैं आप अपना जवाब हमें कॉमेंट में लिक कर जरूर बताएं आज के लिए तना ही बिहार के तमाम खबरों के स्ता साथ बने रहने के लिए देखते हैं अभी हारी न्यूट और साथिक आप यूट्यूप से देखने हैं तो चैनल को लाइकन और सब्सक्राइब अगर आप फिस देखने तो फेच को फॉलू करना ना भूले धन्यवाद